भक्तजनों, माताओं, बहनों, सादर जय श्री कृष्ण। हमारे YouTube चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आचार्य धर्मेंद्र शास्त्री। सबसे पहले आपको और आपके पूरे परिवार को सोमवती अमावस्या की बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाइयां। भगवान श्री लक्ष्मी नारायण का भरपूर आशीर्वाद आपके जीवन पर सदैव बना रहे। आप सभी सुखी रहें, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें और मस्त रहें। इस बार ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष की जो अमावस्या है वो 30 मई 2022 सोमवार के दिन है। इस दिन बड़ा ही अद्भुत और विलक्षण संयोग बन रहा है, क्योंकि सोमवार के दिन अमावस्या आने से सोमवती अमावस्या का महापर्व है। इसी के साथ वट सावित्री अमावस्या भी है तथा शनि जयंती भी है और सर्वार्थ सिद्धि योग भी रहेगा। चंद्रमा जो कि अपनी उच्च राशि वृषभ में विराजित रहेंगे और 27 नक्षत्रों में जो सबसे प्रमुख नक्षत्र माना जाता है, जिसे रोहिणी नक्षत्र कहा गया है, वह रोहिणी नक्षत्र रहेगा। इसलिए यदि आप सोमवती अमावस्या के दिन घर में इस जगह पर एक दीपक जला देंगे तो आपके घर का पितृदोष समाप्त हो जाएगा और पितृदोष आपके समाप्त हो जाएंगे तथा पितृदोष बदल जाएगा पितृ आशीर्वाद में। जीवन के सभी कष्टों और संकटों से आपको मुक्ति मिलेगी, क्योंकि शनि जयंती का अद्भुत महासंयोग है, वट सावित्री का संयोग है और इस महासंयोग में अमावस्या तिथि आ रही है। वैसे तो प्रत्येक वर्ष में 12 अमावस्याएं आती है, प्रत्येक माह के कृष्ण पक्ष में अमावस्या आती है, लेकिन जो सोमवती अमावस्या आती है वह बड़ी ही अद्भुत और पुण्यदायक अमावस्या मानी गई है। अमावस्या तिथि पितरों की परम प्रिय तिथि है। इस दिन जो कोई भी परिजन अपने पितरों के निमित्त तर्पण करता है, पिंड दान करता है, श्राद्ध करता है, ब्राह्मण भोजन करवाता है, उसके जन्म जन्मांतर के पितृदोष समाप्त हो जाते हैं। क्योंकि अमावस्या तिथि के दिन पितृलोक अपने परिजनों के घर के आसपास वायु रूप में भ्रमण करते हैं और वो आकर के अपने परिजनों से अपेक्षा करते हैं कि हमारे लिए ब्राह्मण भोजन करवाएंगे, पिंड दान करेंगे, तर्पण करेंगे और हमारी आत्म शांति के लिए कर्म करेंगे। और जब आप उनके निमित्त ये सारे कर्म करते हो तो आपको वो आशीर्वाद प्रदान करते हैं।
क्योंकि अधिकतम समस्याएं जीवन की जो आती है वो पितृदोष के कारण ही होती है। आपने देखा होगा कि आप बहुत मेहनत करते हैं, उसके बाद भी आपको अपेक्षित परिणाम नहीं प्राप्त हो पाते हैं। नौकरी में, व्यापार में, रोजगार में, शिक्षा में कई संघर्षों का सामना आपको करना पड़ता है। इसी के साथ आपके घर में विवाह योग्य लड़के लड़कियां हो जाते हैं, उनके विवाह के लिए आप वर या वधू की निरंतर तलाश करते रहते हैं, लेकिन उनका विवाह नहीं हो पाता है। और यदि विवाह हो गया है तो पति पत्नी के बीच में मतभेद बने रहते हैं, घर में आर्थिक तंगी बनी रहती है, कर्ज की समस्या निरंतर आपको परेशान करती रहती है, परिवार के सदस्यों में अनबन बनी रहती है और घर में रोग परिवार के परिजनों को घेरे रखते हैं। कर्ज की समस्या से आप बहुत परेशान रहते हैं। इसी तरह की जो अनेकों समस्याएं हैं वो अधिकतम पितृदोष के कारण ही निर्मित होती है। तो इस बार ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या सोमवती अमावस्या है। यह साल की अंतिम सोमवती अमावस्या है। ऐसे में अधिक महत्वपूर्ण और विशेष है। इस दिन वट सावित्री व्रत और शनि जयंती भी है। ऐसे में बता दें कि सोमवती अमावस्या के दिन शुभ संयोग बन रहा है। यह संयोग लगभग 30 वर्षों के बाद में निर्मित हो रहा है। ऐसे में यदि आप पितृदोष से मुक्ति प्राप्त करना चाहते हैं तो इस दिन कुछ उपाय को करके आप ऐसा कर सकते हैं जिससे आपके पितृ प्रसन्न हो जाएंगे और उनके प्रकोप से आप बच सकते हैं तथा आपको आपके पितृ भरपूर आशीर्वाद प्रदान करेंगे। सोमवती अमावस्या के दिन यानी 30 मई 2022 सोमवार के दिन सुबह जल्दी उठे, ब्रह्म मुहूर्त में सुबह साढ़े चार से साढ़े पांच के बीच में स्नान कर लेवे और उसके बाद आप भगवान सूर्यदेव को जल अर्पण करें। सूर्यदेव को जब आप जल पर जल अर्पण करेंगे उस समय अपने पितरों का स्मरण करते रहें। पितृदोष से मुक्ति प्राप्त करने के लिए सोमवती अमावस्या के दिन अपने पितरों को जलांजलि प्रदान की जाती है। हाथ में कुशा और जौ तिल रख करके अपने पितरों को जलांजलि जल में ही खड़े रह करके प्रदान करना चाहिए तथा सोमवती अमावस्या के दिन पिंडदान पितरों को करना चाहिए। ऐसा करने से आपके पितर प्रसन्न होते हैं। पितृदोष से मुक्ति प्राप्त करने के लिए सोमवती अमावस्या के दिन ब्राह्मण भोजन अवश्य करवाना चाहिए। साथ ही जरूरतमंद लोगों को भी दान पुण्य करना चाहिए। सोमवती अमावस्या के दिन छाते का दान किया जाता है। खड़ाऊ दान, खीरा दान, ककड़ी दान, पंखा दान और गर्मी से बचने वाली वस्तुओं का दान किया जाता है तथा जल कलश का दान भी किया जाता है। ऐसा करने से आपके पितर बहुत प्रसन्न होते हैं।
सोमवती अमावस्या के दिन बरगद के पेड़ की पूजा की जाती है तथा उनकी परिक्रमा की जाती है। इक्यावन अथवा 108 परिक्रमा की जाती है और पीपल के वृक्ष की भी इस दिन पूजा अर्चना करनी चाहिए। ऐसा करने से त्रिदेवों का यानी ब्रह्मा विष्णु महेश का आशीर्वाद प्राप्त होगा और इनके साथ ही आपके पितर भी आपसे प्रसन्न हो जाएंगे। लेकिन ध्यान रखें कि अमावस्या के दिन दाढ़ी कटिंग शेविंग नहीं करवाना चाहिए, ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना चाहिए, नाखून नहीं काटना चाहिए और इस दिन फटे कपड़े बिल्कुल नहीं पहनना चाहिए। और पुराने कपड़े भी यदि आप पहनते हैं तो धुले हुए वस्त्र धारण करें और सिले हुए वस्त्र ही धारण करना चाहिए, यानी अच्छी प्रकार से शुद्ध और पवित्र कपड़े धारण करें तथा पितरों के निमित्त दान पुण्य करे, पिंड दान करे, तर्पण करे, पितृदोष शांति करवाए। और यदि पितरों की भरपूर कृपा को आप सोमवती अमावस्या के दिन प्राप्त करना चाहते हैं तो अपने घर को पूरा साफ सुथरा रखें और लीप करके और अच्छी प्रकार से पोछा लगा करके पूरे घर को पवित्र रखना चाहिए तथा घर के दक्षिण भाग में एक शुद्ध घी का दीपक आपको प्रज्वलित करना चाहिए। यदि आप पिंडदान नहीं कर सकते हैं, तर्पण नहीं कर सकते हैं या कोई अन्य कार्य नहीं कर सकते हैं तो केवल यदि आप एक शुद्ध घी का दीपक जला करके और चावल की ढेरी के ऊपर यानी चावल का आसन दीपक को दे करके दक्षिण मुखी, दक्षिण में मुख करके एक दीपक यदि आप जला देंगे, यह दीपक आपको सोमवती अमावस्या के दिन शाम के समय यानी जब सूरज ढलता हो, सूर्यास्त का समय हो, ऐसे शुभ समय में चावल की ढेरी के ऊपर शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करना चाहिए और इस दीपक का मुंह दक्षिण दिशा की ओर होना चाहिए, क्योंकि दक्षिण दिशा में ही पितृलोक है। और अमावस्या के दिन जब पितृदेवता आपके घर में शुद्ध घी के दीपक को देखेंगे तो वो अत्यधिक प्रसन्न होंगे और उनको परम शांति प्राप्त होगी तथा आपको और आपके पूरे परिवार को वो भरपूर आशीर्वाद प्रदान करेंगे तथा आपके घर में सुख शांति समृद्धि का वास होगा। और यदि आप चाहें तो ब्राह्मणों के भोजन के निमित्त किसी ब्राह्मण को बुला करके उनको आटा, दाल, चावल, सीधा सामग्री, गेहूं इत्यादि भी दान कर सकते हैं। और यदि कोई ब्राह्मण नहीं मिलता है तो आप ब्राह्मण को नगद राशि प्रदान करके भी ब्राह्मण भोजन का पुण्य लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इसी तरह आप जो वस्तुएं हमने आपको बताई हैं, जो कि सोमवती अमावस्या, वट सावित्री अमावस्या के निमित्त दान पुण्य करने की वस्तुएं होती है, उनको भी आप ब्राह्मण को दान करें अथवा उनके निमित्त नगद राशि भी आप ब्राह्मण को प्रदान कर सकते हैं।
इसी तरह यदि आप अपनी ओर से सोमवती अमावस्या, वट सावित्री अमावस्या, शनि जयंती पर अपने पितरों को प्रसन्न करना चाहते हैं तथा उनके निमित्त ब्राह्मण भोजन करवाना चाहते हैं, अन्नदान देना चाहते हैं, वस्त्र दान करना चाहते हैं, गौ दान करना चाहते हैं या जल कुंभ का दान करना चाहते हैं, यानी जल कलश का दान करना चाहते हैं, या फिर पितृदोष शांति करवाना चाहते हैं, या पितृ अमावस्या, सोमवती अमावस्या के निमित्त कोई भी दान पुण्य यदि आप करना चाहते हैं तो आप हमारे पेटीएम के माध्यम से, गूगल पे के माध्यम से, फ़ोन पे के माध्यम से या अकाउंट नंबर के माध्यम से नगद राशि पहुंचा करके सोमवती अमावस्या का संपूर्ण पुण्य फल प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही आपसे अनुरोध है कि हमारे इस ज्ञानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जय श्री कृष्ण, सादर धन्यवाद।